हाई गर्स कैसे हो आप सब तो यार आप तो जानती हो कि आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ एक अमेजिंग सा सिंपल सा न्यूड मेकप लोग जो कि बेसिकली कॉलेज को इंग गल्स के लिए होगा अगर आप ऑफिस भी जाते हो तो भी आप ऐसा मेकप करके उन्हों चाह सकती हो तो बस बहुत ही बेसिंग सी चीज़े आज मैं यूज करूँगी पांच मिनट का मुश्किल से काम होगा आप सारा मेकप अतना कंप्लीट कर लोगों पांच मिनट के अंदर ही और साथ में आज में फांडेशन या फिर बीबी क्रीम का यूनों यूज नहीं करने वाली हूँ ना ही सीसी क्रीम का यूज कर रहे हो अब इसकी जगा पे मैं कैसे क्या करती हूँ अपने मे अच्छा होगो तो बस कुछ ड्रॉप्स मैंने सेरम के लिए और अपने फेस पर इसके मैं अप्लाई कर लोगी इससे फेस पर थोड़ा सा ग्लो भी आ जाएगा और स्किन हाइड्रेट भी हो जाएगी मौश्राइज हो जाएगी डीपी तो मेकप के बाद में हमारी स्किन का सही रहेगे आपके स्किन टोन के अकॉर्डिंग स्किन टाइप के अकॉर्डिंग तो फिर उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो अल्री किया है आप इसको देख सकते हो तो पूरे फेस पे अच्छे से इसको लगा कि बस ब्लेंड कर लेना है अपनी फिंगर से और बहु संस्क्रीम भी अप्लाई कर लिये अब इसके बाद में सिकन केर की हैं वाद कर रहे है तो मोस्टराइजर ना अप्लाई करущ assists अब इसके बाद में हम बढ़ते हैं एपने मेंपत की तरफ तो जैसे कि मैंने आपकी स्टाटिंग में बोला कि मैं foundation या फिर बीवी क्रीम का यूज नहीं करने वाली हूँ तब इसके जगप आज मैं क्या करूँगी मैं यूज कर रही हूँ ये concealer मेवी रिंक का concealer है और इसमें मेरा shade है बहुत जादा मैं इसका यूज नहीं करने वाली हूँ फेस पे जहां पे स्पोट्स हैं सिर्फ वही पर मैं इसको अप्लाई करूँगी हाँ इतना कर लिया अब इसके बाद में मैं फिंगर से ही इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेती हूँ बहुत जादा concealer नहीं लगा रही हू क्योंकि अगर एक-दो स्पोट दिखेंगे भी तो फिर तो कई फार्ट नहीं करेगा क्योंकि college ही जा रहे है तो party attend को करने जाने जाए हूँ चारो concealer apply हो गया है अब इसके बाद में next product जिसका मैं use करते हूँ वो होता है loose powder तो मैं आहाँ पे Medellin का loose powder use कर रहे हूँ और इसमे मेरा shade है 25 medium तो इसे में brush की health पे अपने face पे apply करोंगी तो गस इसको एक बार अच्छे से अपने face पे apply कर लेना है brush की health से blend कर लेना है चलो इतना कर लिया अब इसके बाद में next tier में क्या करते हूँ मैं अपनी eyebrow को set कर लेती हूँ तो मैं हमेशा की ही तरह miss clear की eyebrow pencil यूज करने वाली हूँ जिसमें मेरा shade है brown और इससे मैं अपनी eyebrow को अच्छे से fill कर लोंगी और इसके बाद में eyebrow pencil में जो brush है उसकी help से हम इसको अच्छे से blend कर लेंगे चलो eyebrow को यहां पर set कर लिया है and eyebrow काफी सही लगने लगी है अब इसके बाद में next चीज मैं use करते हूँ लिप्स्ट इस पर अप्लाई करने के बाद में मैं finger से इसको अच्छे से blend कर लोंगी लिप्स्टिक अप्लाई कर लिया फिंगर पे जो हलकी सी lipstick लगे है इसे बस में अपनी eyelid पर अप्लाई कर लोंगी अब इसके बाद में मैं क्या करती हूँ मैं compact है उसको अपने lips पर इसे जो shine होता है अपने lips Tika वो भी चला जाता है साथ भी थोड़ा सा जो लिप्टी का कलर होता है वो भी light हो जाता है अब इसके बाद में next चीज़े में अप्लाई करूंगी उसको करने के बाद में आखी जोंगी वो कापी अच्छी लगने लगेंगे और बोह मस्कारा तो मैं हाँ पे बहुत जादा में यूज नहीं करते हूं बिल्कुल हल्की से इसको लगाते हूं बस एक natural glow के लिए बहुत ही थोड़ी थी चलो इतना कर लिया अब इसके बाद में क्या करने वाले हूं मैं काजल की उसकर रही हूं मैं पूरी आख पे इसको नहीं लगाऊंगी बस corner पे हल्क अब इसको लगाऊंगी थोड़ा सा अच्छा इप्लाने के लिए तो काजल पी अप्लाई कर लिए और आखे काफी सही लगने लगी अब इसके बार में एक लास्ट चीज में अप्लाई करने वाली हूं अगर आप चाहो तो उसको अप्लाई कर सकते हो नहीं तो आप उसको कर सकते हो मैं भी ऐसे मतब हमेशा जब कॉले जाती हूं तो मैं इसको नहीं अप्लाई करती हूं बट वीडियो में मैं आपको दिखाने के लिए कि उसके वज़े से आखे जोंगी वह काफी अच्छी लगने लगेंगे और बहुत सारी इसका यूज भी करती हूं इस वज़ कर दो